UTI जो है यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन इसको कहते हैं। ये यूजुअली बैक्टीरिया जब यूरिन के रास्ते से और ब्लैडर में या किडनी में चला जाता है तो यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन इसको कहते हैं। यूजुअली ये नीचे यूरिन का जो ट्यूब होता है यूरिथ्रा या ब्लैडर वहीं तक सीमित होता है, लेकिन रेयरली दस टेन परसेंट पेशेंट्स में स्पेशली जो डायबिटिक पेशेंट होते हैं उनमें ये किडनी तक भी जा सकता है, जिसको कि हम लोग पाइलोनेफ्राइटिस कहते हैं। जब तक ये नीचे के लेवल तक रहता है, ब्लैडर या यूरिथ्रा के लेवल तक, तब तक ये उतना डेंजरस नहीं होता है। मरीज को तकलीफ़ ज़रूर देता है लेकिन ख़तरनाक नहीं होता है। लेकिन अगर ये किडनी में पहुंच जाता है तो ख़तरनाक भी हो सकता है, जिसको हम लोग पाइलोनेफ्राइटिस कहते हैं। और पाइलोनेफ्राइटिस में फिर कभी-कभी सेप्टिसीमिया या जिसे हम लोग सेप्सिस कहते हैं, वह वैसी नौबत भी आ सकती है और उसमें पेशेंट को काफ़ी हाई डोज एंटीबायोटिक और इंट्रावीनस एंटीबायोटिक देनी पड़ती है। लेकिन जो नीचे वाले जो इन्फेक्शन होते हैं ब्लैडर के लेवल पे, जिसको हम लोग सिस्टाइटिस कहते हैं या यूरिथ्रा के लेवल पे होता है यूरिथ्राइटिस कहते हैं, वो जनरली खाने वाली एंटीबायोटिक से ही ठीक हो जाते हैं। जनरली बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है। इनके lakshan जो हैं जनरली यूरिन में जलन होना ऐसे स्टार्ट होता है, या दर्द होना यूरिन पास करने में, या कभी-कभी फीवर आ जाता है, यूरिन बार-बार होना दिन में भी और रात में भी, और यूरिन के रास्ते में इचिंग होना, तो ये सारे lakshan कॉमन होते हैं UTI के। सबसे जो मेजर कारण होता है, जो हम लोग कॉमन प्रैक्टिस में देखते हैं, लेडीज़ में काफ़ी कॉमन होता है। अक्सर 30-35 साल की उम्र के बाद ये लेडीज़ में अक्सर ज़्यादा होता है। अब उसका कारण कोई ऐसा विशेष कारण नहीं है, ज़्यादातर लेडीज़ पानी कम पीती हैं या जब भी वो पब्लिक टॉयलेट यूज़ करती हैं तब ऐसा हो जाता है। तो उसके लिए हम लोग कहते हैं भाई पानी ज़्यादा पिएँ या पब्लिक टॉयलेट कम से कम यूज़ करें। और दूसरा कारण डायबिटीज़ वाले पेशेंट्स में UTI ज़्यादा होता है। ओल्ड एज के जो जेंट्स होते हैं, जो 50 साल की उम्र के ज़्यादा के ऊपर होते हैं जेंट्स, उनमें प्रोस्टेट की वजह से UTI होता है और कुछ बच्चों में भी UTI हो जाता है। तो अगर बच्चों में या ओल्ड एज में होता है तो हम लोग अल्ट्रासाउंड कराते हैं, और अगर फीमेल्स में होता है, लेडीज़ में होता है, तो फर्स्ट टाइम अगर इन्फेक्शन हुआ तो अल्ट्रासाउंड की आवश्यकता नहीं होती। लेकिन अगर किसी लेडी में बार-बार इन्फेक्शन हो रहा है, बार-बार UTI हो रहा है, तो लेडीज़ में भी अल्ट्रासाउंड कराया जाता है।
सबसे ज़रूरी जांच है यूरिन रूटीन और माइक्रोस्कोपी जिसे कहते हैं, जिसमें कि हम देखते हैं यूरिन में कोई पस सेल्स तो नहीं आ रही हैं, कोई आरबीसी या रेड ब्लड सेल्स तो नहीं आ रही हैं, ब्लड के पार्टिकल्स तो नहीं आ रहे हैं, या शुगर तो नहीं बढ़ी हुई है। दूसरा टेस्ट होता है यूरिन कल्चर, जिसमें यह पता लगता है कि किस पर्टिकुलर बैक्टीरिया से यूरिन में इन्फेक्शन हुआ है। जैसे चार बैक्टीरिया UTI में बहुत कॉमन है, जिसके हम लोग कहते हैं ई कोलाई, स्यूडोमोनास, क्लेबसिएला और प्रोटियस। लेकिन सबसे ज़्यादा कॉमन जो है ई कोलाई बैक्टीरिया है। ये कल्चर रिपोर्ट में ही पकड़ में आता है। तीसरा टेस्ट हम लोग कराते हैं अल्ट्रासाउंड। अल्ट्रासाउंड में हम देखते हैं किडनी का क्या पोजीशन है, किडनी में कोई स्वेलिंग तो नहीं है, हाइड्रोनेफ्रोसिस तो नहीं है, किडनी में कोई रुकावट तो नहीं है, ब्लैडर ठीक है, कोई पथरी तो नहीं है, कोई और कारण तो नहीं है UTI होने का। अगर अल्ट्रासाउंड में सब नॉर्मल है तो कोई चिंता की बात नहीं होती। अक्सर UTI 10 से 15 दिन की एंटीबायोटिक देते हैं तो ठीक हो जाता है। जोखिम बस यही है कि अगर बार बार हो रहा है तो इसकी जांच करनी चाहिए कि क्यों हो रहा है, क्योंकि कभी-कभी अंदर पथरी होती है या कई बार ट्यूमर होता है जो UTI जैसा प्रतीत होता है, या यूरिन में ब्लड आता है तो भी, तो कारण पकड़ने के लिए अल्ट्रासाउंड ज़रूरी होता है। तो अल्ट्रासाउंड तो हम लोग लगभग सभी मरीजों का कराते हैं। और अगर कोई अंदर किडनी में रुकावट होती है या प्रोस्टेट की रुकावट है जेंट्स में, लेडी पचास साल की उम्र के ऊपर जेंट्स में प्रोस्टेट बढ़ जाता है तो उसका फिर आगे प्रोस्टेट की दवाइयाँ भी देनी पड़ती हैं। तो इसी प्रकार से कारण देखा देखते हैं हम लोग अल्ट्रासाउंड में और उस हिसाब से उसका इलाज करते हैं। बचाव के तरीके सबसे ज़रूरी है कि कम से कम तीन से चार लीटर पानी पिएं। दूसरा यह है कि सोने से पहले एक गिलास पानी पिएं ताकि रात में आपके यूरिन में कंसंट्रेशन ना हो। तीसरा, लोकल हाइजीन स्पेशली लेडीज़ में अच्छी तरह से रोज़ सफाई साफ़ सुथरा रखें और वहाँ पे लोकल एरिया में हम लोग जिन लेडीज़ में बार बार UTI होता है तो बीटाडीन लिक्विड वॉश आता है जो कि हम लोग कहते हैं अप्लाई करें, तो जिससे कि बार बार इन्फेक्शन नहीं होता है। और कुछ लेडीज़ में जिनमें बार बार होता है, हम लोग क्रैनबेरी एक फल होता है उसका जूस या उसके कैप्सूल फॉर्म में भी क्रैनबेरी आता है, हम लोग देते हैं, जिससे बार बार होने की संभावना कम हो जाती है। लेकिन सबसे मुख्य जो बचाव है वो पानी, ज़्यादा पानी पीना है, तीन से चार लीटर पानी पीना है और junk food, fast food avoid करना है। लोगों को यह है कि UTI को इग्नोर नहीं करना चाहिए। अगर किसी को यूरिन में जलन है या बार बार यूरिन जाना पड़ रहा है या यूरिन में ब्लड आ रहा है तो तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाके जांच करानी चाहिए, यूरिन कल्चर कराना चाहिए, अल्ट्रासाउंड कराना चाहिए, ब्लड शुगर ज़रूर करा लेनी चाहिए, क्योंकि अक्सर ये देखा गया है जिन लोगों में UTI होता है उनमें ब्लड शुगर भी निकल आता है।
तो ब्लड शुगर की जांच करा लेनी चाहिए। हो सकता है वो नॉर्मल भी आए, लेकिन कई बार डायबिटिक पेशेंट में UTI ज़्यादा होता है, इसलिए जब भी UTI हो तो अपना ब्लड शुगर भी करा लेना चाहिए। पानी ज़्यादा पीना है और क्रैनबेरी का जूस पी सकते हैं। अपने जो प्राइवेट पार्ट्स हैं उस पर अच्छी तरह से सोप यूज़ करके अच्छी तरह सफाई रखें और लोकल एरिया में बिल्कुल साफ़ सफाई का विशेष ध्यान देना है ताकि उस एरिया में बैक्टीरिया ग्रो ना कर पाएँ।